एक बार फिर से सभी प्रोग्राम अधिकारियों को प्यार भरा नमस्कार। तो आज की हमारी ये विशेष कार्यशाला का जो मुख्य उद्देश्य है, वो आपको ये बताने के लिए है कि किस प्रकार से आप वेंडर की पेमेंट करते हुए जब आपको पे डिटेल्स सामने आती हैं बाद में कि जिस अकाउंट में आपने पैसा ट्रांसफ़र करना है, उसको वेरीफाई करने के लिए डिटेल्स सामने आती हैं तो उसके बाद इंस्ट्रूमेंट टाइप में आपके सामने जो है ई पेमेंट Print Advice का ऑप्शन जो है वो शो नहीं होता है, यानी कि वो बेसिकली डीएक्टिवेटेड होता है। तो कैसे इस इंस्ट्रूमेंट टाइप के ऑप्शन को एक्टिवेट किया जाए, इस बारे में आज आपको हम इस कार्यशाला के माध्यम से बताएँगे। तो आइए देखते हैं कैसे आप पहले इंस्ट्रूमेंट टाइप को एक्टिवेट कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको एडमिन आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करना है और एडमिन आईडी पासवर्ड से लॉगिन करने के बाद जब आपकी विंडो आपके सामने ओपन होती है तो उसमें एडमिन आईडी से आपने लॉगिन किया या नहीं, इसको जानने के लिए आप यहाँ यूजर टाइप अगर टॉप में देख पा रहे हो, यहाँ पर अगर लास्ट में एडीएम लिखा है तो इसका मतलब है कि आपने एडमिन आईडी और पासवर्ड से ही लॉगिन किया है। इस बात को बताने के पीछे हमारा उद्देश्य ये है क्योंकि कई बार गलती से कुछ लोग डाटा ऑपरेटर और डाटा अप्रूवर की आईडी से लॉगिन कर देते हैं, जिसकी वजह से उनको संबंधित ऑप्शन जो एडमिन आईडी से मिलने वाले होते हैं वो नहीं दिख पाते। तो अपने लिए ये एश्योर करने के लिए कि हमने एडमिन आईडी से ही लॉगिन किया है, उसके लिए आप यहाँ पर एजेंसी एडीएम का ऑप्शन जरूर चेक करें कि आपने लॉगिन करने के बाद ये अगर ये ऑप्शन आपने पाया तो इसका मतलब है कि आपने एडमिन आईडी से ही लॉगिन किया है। अब इसके बाद आपने इंस्ट्रूमेंट टाइप को एक्टिवेट अगर करना है तो उसके लिए आपको जो लेफ्ट साइड में सारे मेन्यूज दिख रहे हैं, यहाँ पर एक मेन्यू आपको दिखेगा बैंक नाम से। इस बैंक मेन्यू पर क्लिक करने के बाद आप थोड़ा नीचे अगर इसके सब मेन्यूज में जाएँगे तो वहाँ पर आपको अकाउंट एक्टिवेशन ई पेमेंट का ऑप्शन दिखाई देगा। अकाउंट एक्टिवेशन ई पेमेंट का ऑप्शन जो है ये आपको क्लिक करने पर नेक्स्ट विंडो में ले जाएगा, जो कि आपको दो ऑप्शन प्रोवाइड करेगी, एक स्कीम का नाम और दूसरा अकाउंट नंबर। स्कीम में आप क्लिक करके सर्च करेंगे 9230, ऐसा लिखते ही आपके सामने नेशनल सर्विस स्कीम बानवे तीस आ जाएगा। आपने इस ऑप्शन को चूज करना है। इस ऑप्शन को चूज करने के बाद आप यहाँ पर अपना Z B S A account number भरेंगे, जैसे कि जो मेरे कंसर्न्ड इंस्टीट्यूशन का Z B S A account number मैं यहाँ पर मेंशन कर रहा हूँ, और इसके बाद सर्च बटन पर क्लिक करेंगे।
सर्च बटन पर क्लिक करके थोड़ा प्रोसेसिंग में टाइम लेगा और उसके बाद आपके सामने संबंधित अकाउंट की bank branch IFSC code detail सामने आएगी, साथ में यूनिक कोड जो आपकी एजेंसी का है वो सामने आएगा, साथ में इफेक्टिव डेट जिस तारीख को आप ये कार्य करने जा रहे होंगे वो डेट ऑटोमेटिकली यहाँ पर पड़ी हुई सामने आएगी। और इसके बाद सबसे लास्ट ऑप्शन है अकाउंट एक्टिवेशन टाइप, किस प्रकार से आप अकाउंट का एक्टिवेशन करना चाह रहे हैं। तो उसके लिए e payment using print advice पहला ऑप्शन है और दूसरा है e payment using digital signature. क्योंकि डिजिटल सिग्नेचर आपके पास उपलब्ध नहीं है और ये काफी कॉस्टली भी होते हैं, तो पहला जो ऑप्शन आपके पास है e payment using print advice, आपने इस ऑप्शन को क्लिक करना है। इस ऑप्शन को क्लिक करने के बाद यहाँ पर e payment using print advice option select हो जाएगा और इसके बाद आप लेफ्ट साइड में सिलेक्ट के नीचे जो ये स्क्वायर बॉक्स बना है यहाँ पर आप टिक लगा देंगे। क्लिक करने के बाद टिक ये लग जाता है और पूरी डिटेल वेरीफाई करते हुए आप सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे। सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद मैसेज आएगा I confirm that correct account has been enabled. मतलब कि ये बेसिकली हमारे से श्योरिटी चाह रहा है कि हम, हम कंफर्म करते हैं कि करेक्ट जो है हमारा अकाउंट नंबर है और हम इसको एनेबल करना चा, करना चाह रहे हैं। तो क्योंकि मेरा अकाउंट सही है तो मैं इस पर ओके क्लिक कर दूंगा और प्रोसेसिंग अब इस पूरी जो इंस्ट्रूमेंट टाइप की वेरिफिकेशन की थी ये चल पड़ेगी और रिकॉर्ड सेव्ड सक्सेसफुली का मैसेज आपके सामने आ जाएगा। अब इसके बाद क्या है कि हमारा जो अकाउंट नंबर है और उसका स्कीम कोड है और इसके अलावा जो हमने अभी रिक्वेस्ट एक्टिवेट करने की डाली है उसका स्टेटस आ जाएगा पेंडिंग फॉर एक्टिवेशन अप्रूवल, यानी कि इसकी अप्रूवल भी हायर अथॉरिटीज और बैंक की तरफ से होनी होती है, तो इसमें कुछ समय लगता है, परंतु ये जो हमारा एक्टिवेशन है ये कुछ आ, मिनटों में या फिर depending upon the speed of server ये कुछ घंटों में जो है हो जाता है। तो आपने जब भी इंस्ट्रूमेंट टाइप अगर आपका पेई का नहीं चलता है तो आपने एडमिन आईडी से लॉगिन करने के बाद इस प्रक्रिया का पालन करना है और जैसे ही आपका स्टेटस बाद में अप्रूवल की जगह अप्रूव्ड आ जाएगा तो इसका मतलब ये होगा कि आपका जो है ये Print Advice वाला जो ऑप्शन है वो चल पड़ा है। और क्योंकि जब अगली बार आप do ID के माध्यम से, डाटा ऑपरेटर आईडी के माध्यम से वेंडर बनाने के बाद जो है आप बिल बनाने लगेंगे तो ऑटोमेटिकली अप्रूव्ड होने के बाद जो है आपका ये जो इंस्ट्रूमेंट टाइप का ऑप्शन है वहां पर कहीं ना कहीं आपको क्लिक करने पर e print payment using print advice का ऑप्शन दिखाई देगा। तो लेकिन वो दिखेगा तब जब पहले आप बैंक ऑप्शन के अंदर लेफ्ट साइड के मेन्यूज में जाकर जो है इस प्रकार की जितनी भी प्रक्रिया है इसका पालन सफलतापूर्वक कर लेंगे। तो आज की इस छोटी सी कार्यशाला में बस इतना ही और इससे संबंधित अन्य जानकारी के लिए आप जो हैं उच्चाधिकारियों से संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।